चलिए आज की वीडियो में हम लोग जानेंगे car ac के संपूर्ण मैकेनिकल पार्टों के बारे में, यानी car ac के संपूर्ण मैकेनिकल पार्ट में कहां पे कौन सा पार्ट लगा होता है और किस पार्ट का क्या कार्य होता है, कौन कितने पावर का लगा होता है, किस प्रकार से कार्य करता है, और car ac में जब एसी को स्टार्ट कर दिया जाता है तो आखिर वो एवरेज कम क्यों देती है। ये पूरे संपूर्ण मैकेनिकल टोटल पार्टों के बारे में समझ लेंगे। यहाँ पर जैसे देखिए उसके अंदर जितने भी पार्ट लगे होते हैं सब ये मैकेनिकल पार्टों के बारे में समझेंगे, यानी कि यहाँ पे हम उन पार्टों को समझेंगे जो इलेक्ट्रिकल नहीं होंगे, यानी उसमें किसी भी प्रकार की इलेक्ट्रिक सप्लाई नहीं दिया जाएगा और ना ही उसमें वायरिंग से संबंधित बातें होंगी। यहां पर हम सिर्फ समझेंगे कि उसमें गैस का संचार किस प्रकार से होता है और वो ठंडा किस प्रकार से करती है। तो car ac के जितने भी पार्ट है मैकेनिकल, यानी कि जहां पे गैस का संचार होता है, उन सब के बारे में पूरा समझेंगे विस्तार से। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं। देखिए सबसे पहले जो एसी का सिस्टम होता है, चाहे कोई भी सिस्टम हो, तीन सिस्टमों से मिलकर कार्य करती है, जिसके अंतर्गत हमारा सबसे पहला मैकेनिकल सिस्टम आता है, दूसरा होता है इलेक्ट्रिकल सिस्टम और तीसरा होता है एयर फ्लो सिस्टम। तो ये हमारा पहला सिस्टम है मैकेनिकल सिस्टम। मैकेनिकल सिस्टम का मतलब एसी के जिन जिन भागों में गैस का संचार होता है, यानी जिसमें गैस प्रवाहित होती है, संचारित होती है, यानी एक स्थान से दूसरे स्थान तक घूमती रहती है, उसे car ac का मैकेनिकल सिस्टम कहते हैं। तो देखिए मैकेनिकल सिस्टम के अंतर्गत सबसे पहला भाग हमारा जो है यहाँ पर कंप्रेसर मोटर है। अब ये देखिए कंप्रेसर मोटर क्या है, इसमें जो car ac में कंप्रेसर प्रयोग किया जाता है वो बेल्ट ड्राइव कंप्रेसर होता है। बेल्ट ड्राइव कंप्रेसर का मतलब ये होता है कि ये पट्टे के द्वारा कार्य करता है। मतलब समझ यहाँ पर देख पाएंगे ये जो पार्ट है ना, ये लिखा इंजन, इंजन का मतलब ये कार का इंजन है। अब देखिए इंजन से पट्टा लगा करके इस कंप्रेसर मोटर को चलाया जाता है और यही कारण होता है कि जब कार में एसी चलती है ना, तो एसी तभी चल पाती है जब कार स्टार्ट होती है। अगर कार स्टार्ट रहेगी तो इंजन चलेगा और इंजन चलेगा तभी इसका कंप्रेसर मोटर चल पाएगा। देखिए अगर इंजन बंद है तो कंप्रेसर भी बंद रहेगा, नहीं चल पाएगा। इसीलिए जब कार स्टार्ट होती है तब इंजन चलता है और इंजन चलता है तो कंप्रेसर चलता है। अच्छा, इंजन पे बेल्ट लगा करके कंप्रेसर को चलाया जाने के कारण क्या होता है कि जब बेल्ट से कंप्रेसर चलता है ना, तो कंप्रेसर के चलाने की वजह से इंजन पे लोड बढ़ जाता है और जब लोड बढ़ जाता है तो वो एवरेज कम देती है। इसीलिए उस पर क्या होता है कि वो लोड बढ़ने के कारण एवरेज कम देती है, यानी डीजल या पेट्रोल जो होता है वो ज्यादा खर्च होता है, नुकसान ज्यादा होता है। तो देखिए ये कंप्रेसर मोटर है और कार में प्रयोग होने वाला कंप्रेसर जो होता है वो बेल्ट ड्राइव कंप्रेसर होता है जो पट्टे के द्वारा कार्य करता है। इसका कार्य होता है गैस को एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचाना। मतलब देखिए इसमें दो लाइनें होती है, एक पे यहाँ पे देख पाएंगे लिखा है सक्शन लाइन और ये है दूसरी हमारी जो है डिस्चार्ज लाइन। सक्शन लाइन का मतलब होता है गैस को वहां से वो खींचती है। तो ये कंप्रेसर को जब हम ऑन करते हैं, जब इंजन से कंप्रेसर चलता है तो ये ऑन होता है, तो गैस को सक्शन लाइन क्या करता है, अपनी तरफ खींचता है और वही जो गैस खींचा है वही डिस्चार्ज लाइन के माध्यम से बाहर कर देता है। तो गैस को एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचाने का कार्य कंप्रेसर मोटर करता है। अब कंप्रेसर से जब गैस निकल के आगे जाती है तो जाती कहाँ है, कंडेंसर में। ये देखिए जो कंडेंसर होता है, ये कंडेंसर हमारा car ac में प्रयोग होने वाला जो कंडेंसर होता है ये होता है fins tube type condenser. Fins tube type condenser मतलब समझिए जैसे कंडेंसर हमारा विंडो ac में होता है, जैसा स्प्लिट एसी में होता है, सेम वैसा ही कंडेंसर यहाँ car ac में भी प्रयोग किया जाता है। ये जो कंडेंसर होता है कार के सबसे अगले हिस्से में लगा होता है, सबसे आगे, यानी जहां पे रेडिएटर लगता है जिसमें पानी भी भरते हैं, जो ठंडा करने के लिए प्रयोग करता है, जो इंजन में सहायक होता है, उसी के जस्ट बगल में हमारा कंडेंसर भी लगा होता है, जिसका कार्य क्या होता है, गैस को घुमा घुमा के ठंडा करके वेपर से द्रव में बदलना, यानी कंडेंसेशन, यानी संघनन का कार्य करता है। अब देखिए ये जो कंडेंसर के द्वारा गैस निकल के जाती है ना, तो कंडेंसर में ये देखिए जो साइड साइड में पाइपें आपको दिख रही हैं, इसको बोलते हैं रो। रो क्या होता है, ये देखिए पाइपें हैं, ये जो साइड में सिर्फ दिख रही है ना, ये पाइपें पूरा इधर से उधर तक घूमी रहती हैं और यही गैस निकल करके जब जाती है तो कंडेंसर में पूरा गैस को घुमा घुमा करके यह वेपर से द्रव यानी भाप को पानी बना देता है, जिसकी वजह से क्या होता है कि अब पानी जो निकल करके यहाँ से जाता है। अब समझिए जब कंडेंसर के आगे गैस निकल करके जाती है ना, वो द्रव के रूप में परिवर्तित हो जाती है, तो जो इसमें अगला पार्ट होता है वो होता है रिसीवर। अब देखिए ये जो कंडेंसर गैस को वेपर से द्रव में बदलता है, इसके पास एक फैन भी लगा होता है। ये जो फैन होता है, इस फैन का कार्य होता है कंडेंसर को ठंडा करना। अगर बढ़िया तरीके से फैन चलता है तो ये कंडेंसर को ठंडा करता है, जिसकी वजह से कंडेंसर और बढ़िया तरीके से गैस को वेपर से द्रव में बदल पाता है। अब देखिए कंडेंसर के बाद जब गैस निकलती है, उसके बाद जब जाती है तो अगला जो हमारा पार्ट होता है इसका नाम है रिसीवर। रिसीवर क्या होता है, ये गैस को कुछ समय के लिए स्टोर करता है। जैसे कि हमारा रोटरी कंप्रेसर में एक्सपेंशन होता है, रोटरी कंप्रेसर में सक्शन पंप या एक्यूमुलेटर होता है, ठीक उसी प्रकार से यहाँ पर रिसीवर प्रयोग किया जाता है। रिसीवर के अंदर कुछ नहीं होता है, खोखला भाग होता है, गैस को कुछ समय के लिए स्टोर करने की इसकी क्षमता होती है, इसलिए ये यहाँ पे लगा होता है। तो ये हो गया हमारा रिसीवर। अब रिसीवर के बाद देखिए जब गैस निकल के जाती है ना, अगला पार्ट यहाँ पर जब और आगे गैस निकल के जाती है तो ये जो गैस निकल के जाती है एक पार्ट होता है जिसका नाम है ऑटोमेटिक एक्सपेंशन वाल्व। ये ऑटोमेटिक एक्सपेंशन वाल्व क्या होता है इसका समझिए। ऑटोमेटिक एक्सपेंशन वाल्व बहुत बेटर चीज है, मतलब इसका कार्य ये होता है कि ये कूलिंग को भी कंट्रोल करती है यानी थर्मोस्टेट का कार्य करती है, ये, ये कैपिलरी ट्यूब का भी कार्य करती है यानी प्रेशर को भी कंट्रोल करती है, ये फिल्टर का भी कार्य करती है यानी रेफ्रिजरेंट को छानकर शुद्ध करता है। यानी ये जो ऑटोमेटिक एक्सपेंशन वाल्व है ये तीनों कार्य करता है, जैसे कूलिंग को कंट्रोल करना या फिर प्रेशर को कंट्रोल करना या फिर उसको छान करके शुद्ध करना, यानी तीनों कार्य कर देता है अकेले ऑटोमेटिक एक्सपेंशन वाल्व। छोटा सा वाल्व होता है। आप देख पाएंगे यहाँ पर एक पतली सी पाइप है, इसके अंदर भी SO2 यानी सल्फर डाइऑक्साइड गैस भरी होती है, जिसकी वजह से कूलिंग को कंट्रोल करने का कार्य करता है। तो ये हो गया हमारा ऑटोमेटिक एक्सपेंशन वाल्व। अब इसके बाद समझते हैं, देखिए नेक्स्ट पार्ट जो हमारा यहाँ पे आता है ये आता है एवापोरेटर। एवापोरेटर क्या होता है, एवापोरेटर का कार्य होता है कि किसी वस्तु या स्थान की गर्मी को अपनी तरफ खींचता है। वस्तु या स्थान का मतलब समझ पाएंगे ना कि किसी वस्तु यानी कि कोई सामान है या फिर किसी स्थान यानी किसी जगह की गर्मी को अपनी तरफ खींचता है, यानी वहां पे जो टेम्परेचर होता है उसकी गर्मी को अपनी तरफ खींचता है और वहां पे अपना कूलिंग का यानी कि ठंडक का प्रभाव छोड़ देता है, जिससे क्या होता है वहां की जो वस्तु होती है या फिर स्थान होता है वो ठंडा हो जाता है और फिर से वो गैस जो है कि आ जाती है फिर से यहाँ से सक्शन लाइन में। और सक्शन लाइन देखिए फिर से वही गैस जो है क्या करता है, ये जो वेपर से द्रव में, अब एक पार्ट इसमें और आएगा, जैसे देखिए जब कंप्रेसर के डिस्चार्ज लाइन से गैस निकल के जाती है तो कंडेंसर उसे वेपर से द्रव में यानी भाप को पानी बनाता है। अब वही पानी जब निकल के जाता है तो रिसीवर में जाता है, फिर पानी ही निकल के जाता है एक्सपेंशन वाल्व में, और एक्सपेंशन वाल्व उसके प्रेशर को कंट्रोल करके और शुद्ध करके जब आगे भेजता है तो एवापोरेटर में वही पानी जाता है। लेकिन वो पानी जब एवापोरेटर में जाता है, एवापोरेटर किसी वस्तु या स्थान की गर्मी को जब अपनी तरफ खींचता है तो गर्मी को खींचने के कारण वो पानी गर्म होता है, और पानी जब गर्म होगा तो फिर से भाप के रूप में परिवर्तित हो जाता है, तो वो फिर से भाप बन जाता है और इस प्रकार से फिर से आ जाता है सक्शन लाइन में। तो इस प्रकार से car ac के हमारे मैकेनिकल जो पार्ट है वो कार्य करते हैं। तो देखिए इसके अंदर यहाँ पे एक चार्जिंग लाइन भी बनी होती है। चार्जिंग लाइन जैसे हर कंप्रेसर में होता है, सक्शन लाइन में से ही निकाली जाती है चार्जिंग लाइन, तो ये भी उसी प्रकार से चार्जिंग लाइन है जिसका कार्य क्या होता है, गैस या ऑयल चार्ज करते समय इसका प्रयोग किया जाता है। और एक बात और, ये जो कंप्रेसर मोटर इसमें ऑयल का चार्ज बहुत कम किया जाता है और ऑयल चार्ज किया भी जाता है। मतलब ऑयल चार्ज करने का कारण क्या होता है कि कंप्रेसर मोटर गर्म होता है तो इसलिए हम उसमें ऑयल चार्ज करते हैं, और कंप्रेसर मोटर गर्म होने के कारण बार बार बंद हो जाएगा। अगर इसमें हीट एक्सपेंशन लगा होगा तो बार बार कंट्रोल कर लेगा, कट कर देगा। तो अगर किसी प्रकार का car ac से सवाल है, सुझाव है तो कमेंट करके बताइएगा, हम आपके हर एक कमेंट का रिप्लाई जरूर देंगे। और हमारे दूसरे चैनल MI technical blog को भी सब्सक्राइब करिए। चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को जरूर प्रेस करिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।